नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो रिपोर्ट में। और स्नातक की चौथी मेधा सूची जो है तैयार है और बीस हज़ार को जो है इस बार जो मौका मिलेगा यूजी में एडमिशन लेने के लिए B R A B U Muzaffarpur के कॉलेजेस में, यानी कि बी आर बी यू के यूनिवर्सिटी के अंतर्गत जितनी भी कॉलेज आती है उसके लिए चौथी मेधा सूची जो है तैयार कर ली गई है। जो भी छात्र एवं छात्राएँ यूजी के लिए जो अप्लाई किए थे B A, B com, B S C के लिए, उनका मेधा सूची कुछ ही दिनों में जारी कर दिया जाएगा। कहा गया था शनिवार तक इस मेधा सूची को जारी किया जाएगा, लेकिन रविवार का भी समय खत्म हो चुका है, आज सोमवार है। और जैसा कि आज का रिपोर्ट आया है ये आपको हम बताएंगे कि 108 कॉलेज में जो स्नातक में करीब एक लाख पचपन हज़ार जो है अभी सीटें हैं और इसके ऊपर जो है नामांकन जो चल रहे थे, इसके लिए चौथी मेधा सूची जारी की जा रही है। हालांकि ऑन spot admission इससे पहले के सेशंस में तीसरी मेधा सूची के बाद ही शुरू हो जाता था, लेकिन इस बार ऐसा हुआ है कि चौथी मेधा सूची भी जारी की जा रही है, उसके बाद जा कर के ऑन spot admission के ऊपर सोचा जाएगा। इसके बाद हम आपको बता दें, जो भी छात्र एवं छात्राओं ने पहली मेधा सूची में नाम आने का अपना नामांकन नहीं लिया, दूसरी मेधा सूची में नाम आने का नामांकन नहीं लिया, या फिर तीसरी मेधा सूची में नाम आने के बाद नामांकन नहीं लिया है, उन सभी का जो है नाम हटा दिया गया है और लिस्ट से जो है बाहर कर दिया गया है। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, तीसरी सूची में जो है चयन के बाद नामांकन नहीं लेने और एडिट नहीं करने वाले छात्रों का जो भी है नाम हटा दिया गया है। और पच्चीस हज़ार विद्यार्थियों ने जो अपने आवेदन को एडिट किया है। विकल्प में जो है दस कॉलेज चुनना अनिवार्य था, तो दस कॉलेज जो है छात्रों ने चूज़ कर लिया है दो हज़ार बाईस से पच्चीस सेशन के लिए। और part 1 का जो है यहाँ पर की क्लासेस भी जो है स्टार्ट हो गया है कुछ कॉलेजेस में, लेकिन अभी भी जो है नामांकन प्रक्रियाएं चल रही है। हालांकि ऑन spot admission होगी कि नहीं होगी इसके ऊपर भी जो रिपोर्ट में बता दिया गया है। ऑन स्पॉट नामांकन पर जो है हो सकता है विचार। अभी चौथी मेधा सूची आने के बाद तकरीबन चालीस हज़ार सीटें फिर से खाली रह जाने वाली है। यहाँ पे जैसा बताया कि इस सूची के बाद भी जो रिक्त रह जाएंगी चालीस हज़ार सीटें, चौथी मेधा सूची आएगी उसके बाद चालीस हज़ार सीटें बचेंगी, उसके ऊपर जो ऑन spot admission लिया जाएगा। और दस कॉलेज का जो है नाम दिया जाएगा कि दस कॉलेज में जा कर के छात्र एवं छात्राएं अपना अपना एडमिशन ले सकते हैं। हर डिस्ट्रिक्ट में जो है वो कॉलेज जो रहेगा जहाँ पर कि अपना नामांकन आप ले सकते हैं। और इस बार जितनी भी कॉलेजेस है उनको सीट के हिसाब से ही स्टूडेंट को लेना है। साथ ही साथ जो भी आरक्षित कोटा है, यानी कि जो भी S T, S C, O B C वगैरह का जो कोटा बनता है, उस कोटा के तहत एडमिशन लेना ही लेना है, उससे ज़्यादा एडमिशन नहीं ले सकते हैं। कम रहेगा कोई बात नहीं, खाली रह जाए उससे कोई दिक्कत नहीं कॉलेज को, लेकिन ज़्यादा एडमिशन नहीं ले सकते। होता क्या है कि छात्राओं का एडमिशन ज़्यादातर कॉलेज करा लेती है अपने में और सीट से अधिक जो है नामांकन ले लेती है। उसके बाद जब मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना का राशि देने का बात आता है तब पेंडिंग में जो है फॉर्म डाल दिया जाता है, क्योंकि रिक्त सीट से ज़्यादा जो है छात्राओं का एडमिशन करा लेती है कॉलेज, तो ये समस्याएं रहती है। और छात्रों का भी करा लेती है तो उसमें दिक्कतें आती है, यूनिवर्सिटी बाद में उसे वेरीफाई करती है तो ये सारी चीज़ें निकल करके आती है। और यहाँ पे जैसा कि बता दिया कि लेने वालों का जो है अब मौका नहीं मिलने वाला, मतलब तीसरी सूची या पहली मेधा सूची में जिनका भी नाम आया था किसी भी लिस्ट में, उन्होंने अगर एडमिशन नहीं कराया तो उनको अब मौका नहीं दिया जाएगा। हालांकि अंत अंत तक कोई ना कोई रिपोर्ट ज़रूर आ जाएगा कि जिनका भी पहले या दूसरी मेधा सूची में नाम आया था वो ऑन spot admission के दौरान अपना नामांकन ले सकते हैं, ऐसा आ सकता है, ठीक है। तो ये तो आज की रिपोर्ट हो गई यूजी के लिए, जिनको भी एडमिशन लेना था आप सभी ने जो है अपना एडिट कर लिया होगा। और यहाँ पर सड़सठ हज़ार विद्यार्थियों का नामांकन के लिए जो है वो लोग प्रतीक्षा कर रहे हैं, यानी कि सड़सठ हज़ार छात्र जो है नामांकन प्रक्रिया के लिए प्रतीक्षा कर रहे हैं। और फिर से जो पच्चीस हज़ार छात्र एवं छात्राएं जो एडिट किए हैं और उच्च कोटि वाले जो है कॉलेज में उन्होंने जो नामांकन फिर से कराने का जो है चयन कर लिया है। मतलब कि जिस कॉलेज में कट ऑफ सबसे ज़्यादा जाता है उसी कॉलेज को छात्र एवं छात्राओं ने चूज़ किया है। तो फिर से दिक्कतें आने वाली है, सीट खाली ही नहीं है उन सारे कॉलेज में। तो यूनिवर्सिटी को यहाँ पे ये करना चाहिए कि बता देना चाहिए कि कौन से कॉलेज में कितना सीट खाली है और अभी जो है कौन से कॉलेज का कट ऑफ क्या रहेगा। ये बताने के बाद छात्र एवं छात्राएँ आसानी से अपना परसेंटेज देखते हुए चयन कर सकते थे, लेकिन यूनिवर्सिटी को ये चीज़ें तो करनी नहीं है। अब चलिए हम बात करते हैं दो हज़ार इक्कीस से चौबीस सेशन के प्रैक्टिकल परीक्षा को लेकर के। कल से जो है एक खबर बहुत ज़्यादा जो है वायरल हो रही है। यहाँ पे जैसा कि देख रहे हैं, एक छात्र ने मुझे जो है ये मैसेज भेजते हुए पूछा कि क्या दो हज़ार इक्कीस से चौबीस सेशन के प्रैक्टिकल परीक्षा का तिथि जारी कर दिया गया है। तो मैंने यहाँ पर जो है बोल दिया कि कुछ कंफर्म अभी नहीं है। ये जो देख रहे हैं अब जगह जगह आपको जो दिख रहा होगा, फेसबुक पेजेस पे दिख रहा होगा, व्हाट्सएप ग्रुप पे दिख रहा होगा, कई जगहों पे तो अपलोड करके बोल दिया गया कि आप सभी का परीक्षा होगा। तो आप सभी का प्रैक्टिकल परीक्षा तो होना है, आपको प्रैक्टिकल की कॉपी अपनी तैयार कर लेनी चाहिए। स्नातक part 1 सत्र 2021 से 24 की प्रैक्टिकल की परीक्षा तिथि जारी कर दी गई है। ऑनर्स विषय की परीक्षा दिनांक उनतीस ग्यारह से तीन बारह तक होगी और सब्सिडी विषय की परीक्षा चार बारह से लेकर के दस बारह तक होम सेंटर पर ही जो आयोजित की जाएगी। जिन छात्र छात्राओं का जो है प्रैक्टिकल विषय है वे अपनी कॉपी तैयार कर ले। ये जो है एक मैसेज लिखा हुआ है, ठीक है। ऑफिशियली यूनिवर्सिटी डेट निकालती है, एक पूरा बजाते नोटिस जारी करती है, तब बताती है कि कब कब परीक्षाएं जो है होंगी और कितने से कितने तक किसकी किसकी परीक्षाएं हैं, ये जारी किया जाता है, तभी जो है हम इसकी पुष्टि करते हैं। हालांकि इस खबर की हम पुष्टि नहीं कर रहे हैं कि ये डेट सही है या गलत है, इसलिए आपको अभी प्रतीक्षा करना ऑफिशियल नोटिस का। जैसे ही परीक्षा नियंत्रक जी जो ऑफिशियल नोटिस भेज देते हैं व्हाट्सएप ग्रुप में, वैसे ही हम आप लोगों को जो है बता देंगे कि आपकी प्रैक्टिकल की परीक्षा कब से है और कब कब होगी, आपको अपने कॉलेज कब जाना है। इससे पहले आप लोग ये काम करके रख लीजिए कि आपका जो भी प्रैक्टिकल वाला परीक्षा है उसका कॉपी बना लीजिए, मतलब प्रैक्टिकल परीक्षा की कॉपी आप जो तैयार कर लीजिए, जिससे कि आपका जब भी डेट घोषित हो तो आपको दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। फिलहाल ये जो आप देख रहे हैं अपडेट, ये गलत है, इसको हम पुष्टि नहीं करते हैं, इसलिए धैर्य रखिए, आपका जो है तिथि जल्द ही जारी होगा, ऑफिशियली नोटिस जारी कर दिया जाएगा, हम वीडियो बना के आप लोगों को ज़रूर से ज़रूर बताएंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद।